अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परमात्मा मिलन की आश सभी भक्त आत्माओं को सदा रहती है, परंतु कोटों में कोई और कोई में भी कोई विशेष आत्माएं होती हैं जो परमात्मा को यथार्थ रीति पहचान पाती हैं और परमात्मा मिलन के परम सुख का परमानंद ले पाती हैं। संगम युग पर परमात्मा मिलन के परम सौभाग्य के महत्व को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 5 December 1983 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है संगम युग, बाप बच्चों के मिलन का युग। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि यह है ही बाप और बच्चों के मधुर मिलन का मेला, जिस मिलन मेले के लिए अनेक आत्माएं अनेक प्रकार के प्रयत्न करते हुए भी बेअंत, असंभव व मुश्किल कहते इंतजार में ही रह गए हैं। कब हो जाएगा, इसी उम्मीदों पर चलते चले और अब भी चल रहे हैं। ऐसी भी अन्य आत्माएं हैं जो कब होगा, कब आएंगे, कब मिलेंगे, ऐसे वियोग के गीत गाते रहते हैं। वो सभी हैं कब कहने वाले और आप सब हैं अभी वाले। वो वियोगी और आप सहज योगी, सेकंड में मिलन का अनुभव करने वाले। तो सब कंट्रास्ट को थोड़ा स्पष्ट करें।
वर्तमान समय हम आत्माएं परमात्मा से जो मंगल मिलन मना रही हैं, परमात्मा कहते हैं आप कितनी भाग्यवान आत्माएं हो जो आपका ये मिलन मेला हो रहा है। भक्ति मार्ग के अंदर तो लोग समझते हैं वो बेअंत है, पता नहीं कब मिलेगा, कब ये मेला होगा। बहुत आस लगा करके चल रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, लेकिन कोई उम्मीद नहीं है कि कब आएगा, कब होगा।
आप बच्चे सन्मुख में अनुभव कर रहे हो कि हम परमात्मा के साथ कैसे मिल रहे हैं, उनकी पालना ले रहे हैं, और भक्त लोग आस लगा करके ही बैठे हैं। वो सोचते हैं कि पता नहीं कितने जन्म और लेने पड़ेंगे भगवान से मिलने के लिए।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं कि वो वियोगी हैं और आप बच्चे तो सहज योगी हो, अनुभव कर रहे हो कि हम सब परमात्मा के साथ कैसे मिलन मना रहे हैं।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि अभी भी कोई आपसे पूछे कि बाप से मिलना कब और कितने समय में हो सकता है, तो क्या कहेंगे? निश्चय और उमंग से यही कहेंगे कि बाप से मिलना बच्चे के लिए कभी मुश्किल हो नहीं सकता। सहज और सदा का मिलना है, संगम युग है ही बाप बच्चों के मिलन का युग।
कई लोगों का ये प्रश्न उठता है, क्या सचमुच आप भगवान से मिलते हो?
जी।
तो परमात्मा कहते हैं अगर कोई पूछता है आप बच्चों से तो कितना निश्चय और नशे से आप कहते हो हम तो रोज मिलते हैं। ये तो मिलन का युग है, संगम का युग।
हम्म।
और बाप और बच्चे, अगर परमात्मा को हम पिता कहते हैं, वो हमारा बाप है और उसके हम बच्चे हैं, तो बच्चों को बाप से मिलने में मेहनत नहीं लगती, बाप के बच्चे बन गए, मिलन होता ही रहता है।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं आप बच्चों को अनुभव भी है, निश्चय और नशा भी है। आपसे अगर कोई पूछता है तो आप कहो कि कभी भी किसी समय भी आप मिल सकते हो। इसमें सिर्फ स्वयं को पहचानना है, मैं कौन हूँ और मेरा पिता कौन है।
जी।
अगर सही रूप में स्वयं की पहचान आत्मा को हो जाएगी तो परमात्मा से मिलने में कोई उसको मेहनत का अनुभव नहीं होगा, क्योंकि एक आत्मा दूसरा परमात्मा, वो भी एक आत्मा ही है।
जी।
लेकिन उस परमात्मा को जो जन्म मरण के चक्कर से न्यारा, इसलिए परम है, सुप्रीम है, उसकी पहचान चाहिए।
जी।
यथार्थ पहचान, स्नेह, संबंध, याद सहज हो जाएगी। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि आप बच्चों को अनुभव है और आप अनुभव से दूसरों को बता सकते हो कि ये संगम युग पूरा ही युग मिलने का युग है और कोई भी इसका मिलन का आनंद ले सकता है।
हम्म। इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि निरंतर मिलन में रहते हो ना, है ही मेला, मेला अर्थात मिलाप। तो बड़े फखुर से कहेंगे आप लोग मिलना कहते हो, लेकिन हम तो सदा उन्हीं के साथ अर्थात बाप के साथ खाते पीते चलते खेलते पलते रहते हैं। इतना फखुर रहता है।
बहुत नशे की बात है कि वो समझते हैं कुछ सेकंड के लिए दर्शन हो जाए। आज जड़ मूर्तियों के आगे मंदिरों में जाते हैं तो उस मंदिर में मूर्ति के दर्शन के लिए भी कितने धक्के खाने पड़ते हैं, कितना समय लाइन में खड़ा होना पड़ता है। उसके बाद दर्शन भी क्या होता है, एक सेकंड में आगे हो जाते हैं, लाइन में इतना धक्के लग जाते हैं।
जी।
परमात्मा कहते हैं भक्ति के अंदर मूर्ति के दर्शन के लिए लोग तरस रहे हैं, और आप बच्चे तो डायरेक्ट परमात्मा जब अवतरित हुए हैं उनके साथ खाते हो, पीते हो, खेलते हो, रहते हो, उनकी पालना और पढ़ाई ले रहे हो, कितना श्रेष्ठ भाग्य है। लेकिन भक्त लोग समझते हैं ये तो बहुत असंभव बात है, ऐसा कैसे हो सकता है। तो संगम युग पर यही एक पहचान मिली और पहचान के साथ साथ परमात्मा अवतरित हुए हैं, कैसे वो पार्ट प्ले कर रहे हैं, वो निश्चय हो गया। निश्चय के आधार से हम अनुभव के अथॉरिटी बन करके दूसरों को बताते हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि वह पूछते परमात्मा बाप से स्नेह कैसे होता है, मन कैसे लगता, और आपके दिल से यही आवाज़ निकलता कि मन कैसे लगाना तो छोड़ा, लेकिन मन ही उनका हो गया। आपका मन है क्या जो मन कैसे लगावे? मन बाप को दे दिया तो किसका हुआ, आपका या बाप का? जब मन ही बाप का है तो फिर लगावे कैसे, यह प्रश्न उठ ही नहीं सकता।
भगवान के ध्यान में बैठते हैं तो पता नहीं कहाँ कहाँ मन भटक जाता है। परमात्मा कहते हैं अभी आप बच्चे तो ये कह ही नहीं सकते हो कि मन कैसे लगाएं, वो तो उसका हो ही गया। जब हम कहते थे भक्ति के अंदर ये तन, ये मन, ये धन सब तेरा है, तो परमात्मा जब हम सबको मिल गए और हमने उसको कह दिया ये सब तेरा है, तो परमात्मा कह रहे हैं जब आपका मन है ही नहीं तो लगाने की बात कहाँ आई, आपने तो दे दिया।
हम्म।
जब समर्पित कर दिया तो मन भटक ही नहीं सकता है, उसकी याद स्वतः और सहज बनी हुई रहती है, उसको याद करने की मेहनत ही नहीं करनी पड़ती, क्योंकि मन ही उसका है।
हम्म।
तो हम कैसे कहेंगे कि लगाएं कैसे, वो तो लगा हुआ ही है, क्योंकि हम उसके बच्चे हैं, उसे स्नेह है, प्राप्तियां हो रही हैं, अनुभव हो गए हैं, तो अनुभव और प्राप्ति के आधार से बहुत सहज उसके साथ मन जुटा हुआ है, अलग होते ही नहीं है।
बिल्कुल। जी। जी। जी, परमात्मा कहते हैं कि प्यार कैसे करते यह भी क्वेश्चन नहीं, क्योंकि सदा लवलीन ही रहते हैं। प्यार स्वरूप बन गए हैं, मास्टर प्यार के सागर बन गए, तो प्यार करना नहीं पड़ता, प्यार का स्वरूप हो गए हैं। सारा दिन क्या अनुभव करते, प्यार की लहरें स्वतः ही उछलती हैं ना। जितना जितना ज्ञान सूर्य की किरणें व प्रकाश बढ़ता है, उतना ही ज़्यादा प्यार की लहरें उछलती हैं।
वैसे भी जब सागर के ऊपर सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो उसकी लहरें तेज हो जाती हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं आप बच्चों के अंदर तो प्यार की लहरें उमड़ती हैं, क्योंकि ज्ञान सूर्य की किरणें पड़ रही हैं। ज्ञान मिल गया कि मैं कौन हूँ, मेरा बाबा कौन है। जब पूरा ज्ञान मिल गया और उस ज्ञान सूर्य के साथ हमारा संबंध जुट गया तो प्यार की लहरें ज्ञान के आधार से उठती हैं और वो लहरों में हम लहराते रहते हैं, हम लवलीन स्थिति का अनुभव कर रहे हैं।
जी।
हम ये कह ही नहीं सकते कि हम प्यार कैसे करें, जब वो हमारा है और उसके द्वारा हमें सब कुछ प्राप्तियां हो रही हैं, तो प्राप्ति करने वाले का प्यार एक के सिवाय दूसरी जगह जा ही नहीं सकता। तो परमात्मा कहते हैं जैसे सागर के ऊपर जब किरणें पड़ी तो लहरें उछलने लगती हैं, ऐसे ही आप बच्चों के ऊपर ज्ञान सागर की लहरें, ज्ञान सूर्य परमात्मा की किरणें आ रही हैं, तो आपके प्यार की लहरें अपने आप उत्पन्न होती हैं। आप लहरों में लहराते हो, लवलीन स्थिति का अनुभव करते हो। वो लोग तो कहते हैं प्यार कैसे करें भगवान से, और आपका प्यार तो सदा जुटा हुआ है।
हम्म, परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि अमृत वेले ज्ञान सूर्य की ज्ञान मुरली क्या काम करती, खूब लहरें उछलती हैं ना, सब अनुभवी हो ना, कैसे ज्ञान की लहरें, प्रेम की लहरें, सुख की लहरें, शांति और शक्ति की लहरें उछलती हैं और उन्हीं लहरों में समा जाते हो। यही अलौकिक वर्षा प्राप्त कर लिया है ना, यही ब्राह्मण जीवन है।
जो ब्राह्मण आत्माएं रोज बाबा के महावाक्य सुनते हैं तो उन महावाक्यों में सब प्रकार की लहरें हैं। कभी ज्ञान की लहरें आती हैं, कभी प्यार की लहरें आती हैं, कभी सुख की लहरें आती हैं, क्योंकि परमात्मा इन्हीं गुणों का सागर है। और उस सागर ने ब्रह्मा बाबा के मुख से जो महावाक्य उच्चारण किए हैं, उनकी लहरें उस महावाक्यों में दिखाई देती हैं। तो जिन बच्चों का बाबा के महावाक्यों से, मुरली से बहुत प्यार है, उस प्यार से उसको सुनते हैं, तो उन लहरों का उनको अनुभव होता है कि कैसे वो लहरें उछल रही हैं और उसी लहरों में लहराने लगते हैं।
जी।
अगर मुरली ही नहीं कोई सुन रहे हैं तो इन लहरों का अनुभव भी नहीं कर सकते। हर एक ब्रह्मावत्स को ये प्रैक्टिकल अनुभव करके देखना है कि बाबा के ज्ञान सागर की लहरें महावाक्यों के द्वारा कैसे हमें अनुभव होती हैं, और अनुभव एक बार कर लिया तो सदा उसमें लहराते रहेंगे।
आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण बनकर अगर सागर में समाने का अनुभव नहीं किया तो ब्राह्मण जीवन की विशेषता क्या रही। इस विशेषता को ही वर्षे की प्राप्ति कहा जाता है। सारे विश्व के ब्राह्मण इसी अलौकिक प्राप्ति के अनुभव के चात्रक हैं।
क्योंकि जब परमात्मा ज्ञान सागर सृष्टि पर आए हैं और ज्ञान की लहरों में बच्चों को लहरा रहे हैं। अगर ब्राह्मण बच्चे बन करके भी इन लहरों में नहीं लहराते हैं, सागर में समाने का अनुभव नहीं करते हैं, तो बाकी कब करेंगे? तो परमात्मा कहता है कि सारी दुनिया इसके चात्रक है कि हम भी उन लहरों का अनुभव करें। तो आप बच्चों को तो ये भाग्य मिला है कि भगवान के ज्ञान की लहरों में आप लहराते हो।
हम्म।
रोज ज्ञान सागर के महावाक्य आपको मिलते हैं। ठीक तरह से कोई अध्ययन करे, पढ़े, तो पता चलता है कि सागर ने कैसी उछले मारी है।
हम्म।
एक एक रतन, एक एक ज्ञान का गुह्य राज परमात्मा के महावाक्यों से हमको मिल रहा है। उसमें लहराना हमें सीखना है।
जी, परमात्मा कहते हैं कि दुविधा दलदल बना देती है। अभी तो दलदल से निकल दिल तख्त नशीन हो गए हो ना। सोचो कहाँ दलदल और कहाँ दिल तख्त, क्या पसंद है, चिल्लाना या तख्त पर चढ़ के बैठना? पसंद तो तख्त है, फिर दलदल की ओर क्यों चले जाते हो? दलदल के समीप जाने से दूर से ही दलदल अपने तरफ खींच लेती है।
वास्तव में परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि अगर आप किसी भी प्रकार की दुविधा में हो तो दुविधा ही एक दलदल बन जाती है। जैसे कीचड़ कहीं जमा होता है ना, दलदल, जो अगर दिखाई देता है कि ये जैसे ऊपर से बिल्कुल समतल है, लेकिन अगर उसमें भूल से भी ऐसे नज़दीक पाँव चला जाएगा तो पूरा ही वो खींच लेगा नीचे की तरफ।
जी। हम्म। हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि अगर किसी भी प्रकार की अंदर दुविधा है तो जैसे अपने लिए आप दलदल क्रिएट कर रहे हो, दिल तख्त अच्छा लगता है या दलदल अच्छा लगता है? तो कई प्रकार की बातों का इस समय संसार में दलदल है, माना कीचड़ है, और उस कीचड़ में अगर पाँव रख दिया या कीचड़ के समीप भी चले गए तो दलदल खींच ले जाएगा। विकारों का, भक्ति का बहुत सारा दलदल है। परमात्मा कहता है उससे आप बच्चों को निकाला है, दिल तख्त पर बिठाया है। परमात्मा के दिल तख्त पर रहने वाली आत्माएं कभी भी किसी भी प्रकार के कीचड़ में, दलदल में नहीं जा सकती।
जी।
आप बच्चे उससे निकल आए हो।
भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि विशेष आत्माएं सेकंड भी, एक संकल्प, एक बोल भी साधारण नहीं कर सकती। तो यही स्मृति सदा समर्थ बनाने वाली है। समर्थ आत्माएं हैं, विशेष आत्माएं हैं। यह नशा और खुशी सदा रहे। समर्थ माना व्यर्थ को समाप्त करने वाले।
ये बार बार अपने आप को स्मृति दिलानी होती है कि मैं एक समर्थ आत्मा हूँ, मैं एक विशेष आत्मा हूँ, मैं एक महान आत्मा हूँ। जब ये विशेष स्मृतियाँ रहती हैं तो जो कमज़ोर बातें हैं, व्यर्थ बातें हैं, वो स्वतः समाप्त हो जाती हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं इस स्मृति में रहो कि मैं एक महान आत्मा हूँ, मैं विशेष आत्मा हूँ, क्योंकि परमात्मा की मेरे ऊपर नज़र पड़ी है। तो समर्थ स्थिति से व्यर्थ अपने आप समाप्त हो जाएगा।
जी, आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि जैसे सूर्य अंधकार और गंदगी को समाप्त कर देता है, ऐसे समर्थ आत्माएं व्यर्थ को समाप्त कर देती हैं। व्यर्थ का खाता खत्म, श्रेष्ठ संकल्प, श्रेष्ठ कर्म, श्रेष्ठ बोल, संपर्क और संबंध का खाता सदा बढ़ता रहे, ऐसा अनुभव है। हम हैं ही समर्थ आत्माएं, यह स्मृति आते ही व्यर्थ खत्म हो जाता।
इस स्मृति में बार बार रहना है कि मैं एक समर्थ आत्मा हूँ। तो जैसे परमात्मा मिसाल दे रहे हैं, सूर्य जब निकलता है उसकी तेज किरणें आती हैं तो पहले तो सूर्य के निकलते ही प्रकाश आ जाता है, अंधेरा दूर हो जाता है।
जी।
दूसरा, जब उसकी तेज किरणें पड़ती हैं तो किचड़ा समाप्त हो जाता है, गंदगी दूर हो जाती। ऐसे अगर आप समर्थ आत्माएं हो तो जो व्यर्थ बातें हैं, व्यर्थ संबंध संपर्क हैं, जिसमें आपका समय व्यर्थ जा रहा था, वो सब बच जाता है। इसलिए बार बार ये स्मृति में लाओ कि मैं एक समर्थ आत्मा हूँ, शक्तिशाली आत्मा हूँ, तो व्यर्थ आपके नज़दीक भी नहीं आएगा, वो किचड़ा है वो समाप्त हो जाएगा।
जी, परमात्मा हमसे कहते हैं कि स्मृति स्थिति को स्वतः बनाती है, तो स्मृति स्वरूप हो जाओ। स्वरूप कभी भी भूलता नहीं। आपका स्वरूप है स्मृति स्वरूप, सो समर्थ स्वरूप। बस यही अभ्यास और यही लगन, इसी लगन में सदा मगन, यही जीवन है।
जब हमें अपनी ऊंची अच्छी स्थिति बनानी है तो परमात्मा कहते हैं स्थिति का आधार है स्मृति।
जी।
क्योंकि जब अच्छी स्मृतियां रहती कि मैं कौन हूँ, मैं किसका हूँ, मैं यहाँ किस लिए आया हूँ, तो अच्छी स्मृतियों के आधार से समर्थी आती, शक्ति आती है और समर्थ स्थिति व्यर्थ को अपने आप समाप्त कर देगी। इसलिए स्मृति स्वरूप आत्माएं समर्थ बन जाती हैं और जो समर्थ हैं उनकी स्थिति अपने आप एक रस अचल अडोल बनती है।
जी।
तो समर्थ बनना, व्यर्थ के खाते को समाप्त कर देना, यही विधि है ऊंची स्थिति की।
परमात्मा कहते हैं कि संगम युग है ही उमंग उत्साह प्राप्त कराने वाला। यदि संगम पर उमंग उत्साह नहीं होता तो सारे कल्प में नहीं हो सकता। अब नहीं तो कब नहीं। ब्राह्मण जीवन ही उमंग उत्साह की जीवन है। जो मिला है वह सबको बांटें, यह उमंग रहे। और उत्साह सदा खुशी की निशानी है। उत्साह वाला सदा खुश रहेगा, उत्साह रहता, बस पाना था वो पा लिया।
ब्राह्मण जीवन में अगर किसी के पास उमंग और उत्साह नहीं है तो कभी भी उड़ती कला का, चढ़ती कला का, आगे बढ़ने का वो अनुभव नहीं कर सकता।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं, उमंग तब आता है जब दूसरों को बांटते हो। ज्ञान दूसरों को देंगे, उसकी जीवन बनाएंगे तो आपका उमंग बढ़ता जाएगा और उत्साह आपको खुशी में ले आएगा।
जी।
क्योंकि उत्साह माना ही अंदर की आंतरिक खुशी, जो खुशी जिसके पास होती है ना, बहुत उत्साह से बोलता है, बात करता है, चलता है, आंतरिक खुशी उसके चेहरे से झलकती है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं ब्राह्मण जीवन उमंग उत्साह वाली जीवन है। उमंग में रहो, दूसरों को बाबा का संदेश देते चलो, और उत्साह ये है कि पाना था सो पा लिया, जो मिल, जो इसकी खोज थी वो हमारा हो गया, बाकी और क्या रह गया जीवन में, और कौन सी चीज़ की कमी रह गई।
हम्म।
जब इतनी स्मृति रहती है तो उत्साह माना खुशी अपने आप आगे बढ़ती जाती है।
इसलिए इन दोनों शब्दों को इकट्ठा लेते हैं, उमंग और उत्साह, क्योंकि यदि प्राप्ति है, खुशी है, तभी हम दूसरों को बांट सकते हैं।
बांटेंगे तो हमारा और बढ़ जाएगा।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि सदा अचल अडोल स्थिति में रहने वाली अंगद के समान श्रेष्ठ आत्माएं हैं, इसी नशे और खुशी में रहो, क्योंकि सदा एक के रस में रहने वाले, एक रस स्थिति में रहने वाले सदा अचल रहते हैं। जहाँ एक होगा वहाँ कोई खिटखिट नहीं, दो होता तो दुविधा होती। एक में सदा न्यारे और प्यारे, एक के बजाय दूसरे कहाँ भी बुद्धि न जाए। जब एक में सब कुछ प्राप्त हो सकता है तो दूसरे तरफ जाए ही क्यों।
परमात्मा हम सबको एक रस अचल अडोल स्थिति बनाने की बहुत सुंदर विधि बता रहे हैं। अगर इन विधियों पर हम थोड़ा ध्यान दें, क्योंकि सब चाहते तो हैं कि हमारी स्थिति एक रस रहे, कैसी भी बातें आ जाएं, हिले नहीं, कोई भी पेपर आ जाए उसमें हम बिल्कुल अचल अडोल रहें।
हम्म। जी।
परमात्मा कहता है ऐसी स्थिति बनाने के लिए एक में सब रस समाये हुए हैं। अगर एक बाबा से सब रस ले रहे हो तो एक रस स्थिति बन जाएगी। और अगर आप देहधारियों से किसी से भी रस लेने की कोई चीज़ की उम्मीद रखते हो तो आपकी स्थिति हलचल में आ जाएगी, क्योंकि वहाँ से कोई से प्राप्त होगा, कोई से नहीं होगा।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबकी एक रस स्थिति के लिए कह रहे हैं, एक से सब रस लो, एक से सब संबंध जोड़ लो। अगर एक परमात्मा मेरा है और उससे हमें सब प्राप्तियां हो रही हैं तो फिर कहीं भी बुद्धि भटकेगी नहीं, और जब बुद्धि भटक नहीं रही है तो एक रस हो जाएगी। तो इसलिए एक रस स्थिति बन जाए, अचल अडोल बन जाए, उसके लिए एक वृत्ता, एक बाबा दूसरा न कोई, एक से सब संबंध है, एक रस स्थिति स्वतः बन जाएगी।
हम्म, कई बार हम कहते तो हैं कि हमारा परमात्मा के साथ सर्व संबंध है, परंतु कहीं ना कहीं हम किसी न किसी देहधारी पर आधारित होते हैं अपनी कुछ इच्छाओं के लिए, आशाओं के लिए।
और जब वो इच्छाएं और आशाएं पूरी नहीं होती हैं तो स्थिति हलचल में आ जाती है, डगमग हो जाती है।
जी। हम्म। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि अपने को सदा हीरो पाठधारी समझते हुए हर कर्म करो। जो हीरो पाठधारी होते हैं उनको कितनी खुशी होती है।
वह तो हुआ हद का पार्ट, आप सबका बेहद का पार्ट है। किसके साथ पार्ट बजाने वाले हैं, किसके सहयोगी हैं, किस सेवा के निमित्त हैं, यह स्मृति सदा रहे तो सदा हर्षित, सदा संपन्न, सदा डबल लाइट रहेंगे। हर कदम में उन्नति होती रहेगी।
परमात्मा हम सबको हीरो पार्टधारी कहते हैं। जब कोई हीरो एक्टर होते हैं उनको बड़ा नशा रहता है कि मेरा पार्ट हीरो पार्ट है, मैं हीरो एक्टर हूँ।
जी।
ड्रामा के अंदर परमात्मा के साथ पार्ट बजाना, उनका बन करके उनके साथ सेवा में सहयोगी बनना, परमात्मा कहता है कितना श्रेष्ठ हीरो पार्ट आप बच्चों का है, जो भगवान के साथ आपका पार्ट चल रहा है, इतनी बड़ी विश्व कल्याण की सेवा के लिए आप निमित्त बने हुए हो। तो इस नशे में रहो, इस खुशी में रहो कि हमारा पार्ट सबसे श्रेष्ठ पार्ट है। हम क्या थे, क्या बन गए, भगवान ने हमें क्या कितना श्रेष्ठ हीरो पार्ट दे दिया ड्रामा में। जब आप ऐसे नशे और खुशी में रहेंगे तो आपके जीवन से अनेक आत्माओं को प्रेरणाएं मिलेंगी और आपको देख करके दूसरे भी खुशी में आ जाएंगे, क्योंकि परमात्मा चाहते हैं कि मेरे बच्चों को जो प्राप्ति हुई है वो उनकी चलन और चेहरे से दिखाई दे।
जी। हम्म।
लेकिन वो तभी दिखाई देगी जब हम उस नशे में रहेंगे, उस स्मृति में रहेंगे कि सारे कल्प में इतनी करोड़ों आत्माओं में से परमात्मा ने मुझे ही क्यों चुना, उसकी नज़र मेरे पर पड़ी, उसका ज्ञान मुझे मिल रहा है, उसकी सही पहचान मुझे मिली है, तो कितना बड़ा श्रेष्ठ भाग्य है। उस भाग्य का सुमिरन करने वाली आत्माएं नशे और खुशी में रहती हैं, उमंग उत्साह में रहती हैं। तो जितना हमारा उमंग उत्साह रहेगा, जितनी खुशी रहेगी, जितना भाग्य का चिंतन करेंगे, जैसा हीरो पार्ट होगा, तो हमें देख करके अनेक आत्माओं को प्रेरणा मिलेगी। इसलिए परमात्मा हम सबको एक और कह रहे हैं, ये इस नशे और खुशी में रहो, उमंग उत्साह से श्रेष्ठ कर्म करो, और दूसरी ओर इससे जो सेवा होने वाली है उसके बारे में भी ध्यान खिंचवाते हैं कि आप अगर ऐसे रहेंगे तो आपको देख करके अनेक आत्माएं सीखेंगी, वो भी अपना भाग्य बना सकेंगी।
जी। बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे संगम युग पर हम परमात्मा मिलन द्वारा अनेक आनंद की लहरों का अनुभव कर सकते हैं और दूसरों को भी करा सकते हैं। सब इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि हमें संगम युग पर अपने सर्वश्रेष्ठ भाग्य को स्मृति में रख निरंतर परमात्मा मिलन में लवलीन रहना है और परमात्मा स्नेह की लहरों में सदा समाने का अनुभव करना है। परमात्मा ने कहा कि दुविधा दलदल बना देती है, अतः हमें दलदल से निकलकर एक परमात्मा के दिल तख्त नशीन होकर रहना है। परमात्मा ने कहा कि हमें हीरो पाठधारी बन प्रत्येक कर्म हर्षित मुख और डबल लाइट होकर करना है।
दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, ब्राह्मण जीवन अर्थात ज्ञान, प्रेम, सुख, शांति और शक्ति की लहरें, यही अलौकिक वर्सा है, यही ब्राह्मण जीवन है। अचल रहने की विधि, दुविधा में कोई प्राप्ति नहीं, इसलिए एक में ही सारा संसार अनुभव करो। एक के रस में रहने वाले, एकरस स्थिति में रहने वाले सदा अचल रहेंगे। यदि संगम पर उमंग उत्साह नहीं तो सारे कल्प में नहीं। हम हैं ही समर्थ आत्माएं, ये स्मृति आते ही व्यर्थ खत्म हो जाता है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।